हेलो एंड मोस्ट वेलकम. आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है कंट्रोल ऑफ scatter radiation है, ठीक। इस वीडियो में जो हम लोग का मेन फोकस होगा वो बीम लिमिटिंग डिवाइसेस और ग्रिड पर होगा, ठीक। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे पास एक सवाल है कि हम लोग क्यों ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, हम लोग क्यों ये scatter radiation को कंट्रोल करना चाहते हैं, ठीक। तो scatter radiation जो होता है वो हमारे पिक्चर में, हमारे इमेज में अनवांटेड एक्सपोजर या फॉग को ऐड कर देता है, जिस कारण से जो हमारा पिक्चर आता है वो धुंधला पड़ जाता है। आप खुद कंपेयर कर लीजिए, ये है पिक्चर वन और ये है पिक्चर टू। पिक्चर टू ज़्यादा साफ है, पिक्चर वन थोड़ा धुंधला है। धुंधला scatter radiation के कारण ही है। और दूसरा पॉइंट ये कि scatter radiation हमारे इमेज के कंट्रास्ट को कम कर देता है। अब कंट्रास्ट क्या है? कंट्रास्ट एक रिलेटिव टर्म है, ठीक। तो हम ये बोलेंगे कि ये पिक्चर पिक्चर वन और ये पिक्चर टू, तो ये पिक्चर टू का जो कंट्रास्ट है वो ज़्यादा है। तो हमने पिक्चर टू में ऐसा क्या देखा जो ये बात बोल रहे हैं, ठीक। तो पिक्चर टू में आप ये देखिए, ये पोर्शन जो वाइट वाला पोर्शन है, ठीक, और ये ब्लैक वाला पोर्शन है, तो यहाँ पे जो डिग्री ऑफ वाइटनेस है और ये जो डिग्री ऑफ ब्लैकनेस है ये ज़्यादा है कंपेयर टू पिक्चर वन, जबकि यहाँ पे आपको सिर्फ ग्रे ग्रे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लियर कट मार्जिन आपको नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सब चीज़ साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो ये जो पिक्चर का जो कंट्रास्ट है वो भी कम कर देता है scatter radiation. तो ये ज़रूरी हो जाता है कि हम लोग को एक अच्छा पिक्चर मिले, इसके लिए scatter radiation को हम लोग कंट्रोल करते हैं। तो ये scatter radiation आता कहाँ से है? जब प्राइमरी बीम प्राइमरी radiation अपने पास से डिफ्लेक्ट कर जाता है, ठीक, तो scatter radiation प्रोड्यूस करता है। ये है प्राइमरी बीम अपने पास से डिफ्लेक्ट हो गया तो ये scatter radiation को प्रोड्यूस करता है। तो प्राइमरी बीम अपने पास से डिफ्लेक्ट कैसे होता है, क्यों होता है? तो डिफ्लेक्ट होने का कारण है कोहेरेंट एंड क्रोमटम इंटरेक्शन, ठीक। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। लेकिन मैं एक ब्रीफ में बता देता हूँ कि क्रोमटम इंटरेक्शन में क्या होता है कि जो इनकमिंग एक्सरे फोटोन रहता है वो अपना पाथ तो चेंज करता है, साथ ही साथ उसका कुछ एनर्जी भी लॉस हो जाता है, ठीक। और कोहेरेंट इंटरेक्शन में क्या होता है कि जो इनकमिंग फोटोन रहता है वो सिर्फ अपना डायरेक्शन चेंज करता है, ठीक। तो जब प्राइमरी radiation मैटर के साथ इंटरेक्ट करता है, कोहेरेंट इंटरेक्शन या क्रोमटम इंटरेक्शन होता है, तो scatter radiation प्रोड्यूस होता है, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे कि scatter radiation का जो मैग्नीट्यूड है वो किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, कब scatter radiation ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, कब कम प्रोड्यूस होगा, ठीक। तो सबसे पहला जो हम लोग का पॉइंट है वो है रेडियोग्राफिक प्रोसीजर।
हम लोग किस तरह का रेडियोग्राफिक प्रोसीजर कर रहे हैं। अगर हम लोग सॉफ्ट टिश्यू का रेडियोग्राफिक कर रहे हैं तो वहाँ पे scatter radiation ज़्यादा प्रोड्यूस होगा कंपेयर टू हार्ड टिश्यू, ठीक। दूसरा पॉइंट ये कि ये डिपेंड करता है इसका मैग्नीट्यूड फील्ड साइज पर भी कि हम लोग कितने एरिया में radiation दे रहे हैं। अगर ज़्यादा एरिया में radiation देंगे तो ज़्यादा scatter radiation produce होगा। थर्ड पॉइंट, पेशेंट के थिकनेस पर डिपेंड करता है। ज़्यादा मोटा पेशेंट रहेगा तो ज़्यादा scatter radiation produce होगा। Fourth point, magnitude of scatter radiation volume of tissue irradiated पर भी डिपेंड करता है, ठीक। आपने अभी देखा था कि एरिया पर डिपेंड कर रहा, ठीक, लेंथ पर भी डिपेंड कर रहा है। लेंथ क्या है, पेशेंट का थिकनेस आप मान लीजिए, एरिया क्या है, एक्सरे का फील्ड साइज मान लीजिए कि आप कितने एरिया में दे रहे हैं। तो ये रिलेशन वॉल्यूम का देता है, तो वॉल्यूम भी डिपेंड करता है कि आप जितने ज़्यादा वॉल्यूम पे देंगे उतना ज़्यादा scatter radiation produce होगा। पांचवा पॉइंट कि scatter radiation का जो मैग्नीट्यूड है वो फोटोन के एनर्जी पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। आपने पहले देखा है कि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होने का जो प्रोबेबिलिटी है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है cube of energy of photon, और scatter radiation का जो होने का प्रोबेबिलिटी है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एनर्जी के, ठीक। तो यहाँ पे ग्राफ के अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी है, ठीक, और यहाँ पे एनर्जी है। तो आप जैसे जैसे एनर्जी बढ़ाइएगा वैसे वैसे scatter radiation घटेगा, इसके according one by E proportional का ग्राफ ये आएगा, ठीक। और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्या होगा, ये तो स्कैटर्ड का ग्राफ है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्या होगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का ग्राफ ऐसे होगा क्योंकि यहाँ पे वन बाई ई पे पावर थ्री है, ठीक। तो यहाँ पे आप ओवरऑल देखिए कि एनर्जी आप जब बढ़ा रहे हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और स्कैटरिंग इफेक्ट होने का प्रोबेबिलिटी दोनों घट रहा है, लेकिन यहाँ पे एक रिलेटिव इंक्रीज है, ठीक, रिलेटिव इंक्रीज है स्कैटरिंग इफेक्ट होने का, स्कैटरिंग, स्कैटरिंग का प्रोबेबिलिटी यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है। तो एक तरह से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कम होगा, स्कैटरिंग इफेक्ट ज़्यादा होगा, एनर्जी हम लोग बढ़ाएंगे तब, ठीक। अब हम लोग अपने मेन टॉपिक पे आते हैं कि scatter radiation को कंट्रोल कैसे करें, ठीक। तो scatter radiation को कंट्रोल करने के लिए हम लोग के पास दो तरीका है। पहला कि scatter radiation के प्रोडक्शन को ही हम लोग कम कर दें, और दूसरा scatter radiation को इमेज रिसेप्टर तक पहुंचने ना दिया जाए, ठीक है। तो जो पहला तरीका है उसमें हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग radiation के फील्ड साइज को कम कर देंगे। Radiation का फील्ड साइज कम रहेगा तो scatter radiation कम प्रोड्यूस होगा। और दूसरा, पेशेंट को हम लोग कंप्रेस करेंगे कंप्रेस करेंगे पेशेंट को तो पेशेंट का थिकनेस कम होगा, और पेशेंट का थिकनेस कम होगा तो scatter radiation कम प्रोड्यूस होगा। ये तरीका यूज होता है मेमोग्राफी में, ठीक। अब आगे हम लोग देखते हैं कि इमेज scatter radiation को इमेज रिसेप्टर तक पहुंचने से कैसे रोके। तो इसके लिए हम लोग एंटी स्कैटर ग्रिड का यूज करते हैं, एयर गैप टेक्निक का यूज करते हैं, स्लिट स्कैनिंग सिस्टम का यूज करते हैं। तो इन सब चीज़ पे अभी हम लोग डिटेल में बात करेंगे, ये सब क्या होता है, कैसे होता है, ठीक। हम लोग के पास जो पहला तरीका है वो है by reducing the field size. तो फील्ड के साइज को रिड्यूस करने के लिए जो डिवाइस होता है उसको हम लोग बोलते हैं x-ray beam restrictor. X-ray beam restrictor basically तीन तरह का होता है। पहला diaphragmatic aperture, दूसरा कोन या cylinder, और तीसरा X-ray collimator, ठीक। Diaphragmatic aperture सिंपल एक लीड का सीट होता है, ठीक, जिसके बीच में एक होल होता है, ठीक। अब ये जो होल है, इस होल के शेप एंड साइज से हम लोग एक्सरे बीम का शेप एंड साइज को डिटरमाइन करते हैं, ठीक। लेकिन हम लोग diaphragmatic aperture का यूज अब नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि बहुत ज़्यादा ये प्लूमरा का फॉर्मेशन करता है। प्लूमरा क्या होता है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। पेनुम्ब्रा को समझने के लिए आप एक मिनट के लिए radiation को भूल जाइए, एक्सरे को भूल जाइए, ठीक। हम लोग बात करेंगे सनलाइट के टर्म में। तो पेनुम्ब्रा वो रीजन को हम लोग यहाँ पे डिनोट कर रहे हैं जहाँ पे सनलाइट भी है और शैडो भी है, ठीक। यहाँ पे लाइट भी है और यहाँ पे शैडो भी है। देखिए यहाँ पे लाइट कहाँ से आ रहा है और शैडो कहाँ से आ रहा है। तो सन का ये पोर्शन है, ठीक है। यहाँ से जो रोशनी निकलेगा उसके पाथ में ये अर्थ आ जाएगा, ठीक। अर्थ आएगा तो इतने दूर में यहाँ तक कंप्लीट डार्कनेस रहना चाहिए था, लेकिन डार्कनेस बस इतना दूर तक ही है, ठीक, जिसको हम लोग बोलते हैं अम्बरा। यहाँ पे पार्शियल डार्कनेस है। पार्शियल डार्कनेस क्यों है? क्योंकि यहाँ पे कुछ कुछ लाइट भी आ रहा है, ठीक। शैडो में कुछ कुछ लाइट आ रहा है। लाइट कहाँ से आ रहा है? तो सन का ये पोर्शन है, देखिए यहाँ से जो रोशनी निकलेगा वो यहाँ तक जाएगा, ठीक। यहाँ से देखिए, यहाँ से ऐसे, तो ये जो पोर्शन होगा यहाँ पे इतना, ये पार्शियली डार्क रहेगा, इतना पोर्शन पार्शियली डार्क रहेगा। इसी को हम लोग बोलते हैं पेनुम्ब्रा। तो पेनुम्ब्रा शैडो का वो रीजन है जहाँ पे थोड़ा-थोड़ा लाइट आता है, ठीक। अब यही कंसेप्ट को अब हम लोग अपनाते हैं diaphragmatic aperture में। देखिए अपर्चर का जो डायमेंशन है वो इतना ही है, ठीक। तो यानी कि जो radiation आना चाहिए था वो यहीं तक आना चाहिए था, ऐसे ही आना चाहिए था, लेकिन कुछ कुछ radiation यहाँ भी आ जाता है, ठीक, कैसे आता है? तो यहाँ पे जो radiation होगा वो ऐसे आएगा इस कॉर्नर से, और यहाँ पे ऐसे इस कॉर्नर से, ठीक। तो यहाँ पे जो पार्शियली radiation का जो एक्सपोजर हो रहा है उसी को हम लोग बोलेंगे पेनुम्ब्रा, ठीक है। अब पेनुम्ब्रा होने से होता क्या है, पेनुम्ब्रा होने से हम लोग का इमेज का जो शार्पनेस है वो घट जाता है। जैसे अगर आपका एक पिक्चर लेना एक लाइन का, तो ऐसा लाइन ना आकर के कुछ इस तरह का आपका लाइन आएगा, ठीक है, पेनुम्ब्रा के कारण मोटा मोटा लाइन आएगा। तो पेनुम्ब्रा को कम करने के लिए हम लोग ने कोन और cylinder का आविष्कार किया। कोन और cylinder में क्या होता है कि ये तो सिंपल सा था diaphragmatic aperture, इसमें एक cylinder को हम लोग जोड़ दिए, इसी को हम लोग बोले cylinder, ठीक। और इसमें जब कोन जोड़ेंगे तो इसको बोलेंगे कोन। तो इसमें क्या कंसेप्ट था कि द-, जैसे देखिए इसका जो एक्सटेंडेड पार्ट है कोन का, ठीक है, वो एक्सटेंडेड पार्ट पेनुम्ब्रा को बनने नहीं देगा। कैसे? जब यहाँ से radiation ऐसे फैलेगा, ठीक है, तो ये जो एक्सटेंडेड पार्ट है ये एब्जॉर्ब कर लेगा radiation को। तो radiation को जब यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेगा तो क्या होगा, जो यहाँ से जो radiation आएगा बस इतना ही रहेगा, पेनुम्ब्रा का फॉर्मेशन नहीं होगा। यहाँ भी देखिए कि यहाँ पे जो लाइट आ रहा है यहाँ से ऐसे करके ये एब्जॉर्ब कर लेगा, ये एब्जॉर्ब कर लेगा, तो जो रोशनी, जो radiation यहाँ तक रहेगा बस इतना तक ही आने जा रहा, कोई एक्स्ट्रा यहाँ पे एक्सपोजर नहीं होगा, पार्शियली कोई एक्सपोजर नहीं होगा, तो यहाँ पे पेनुम्ब्रा फॉर्मेशन नहीं होगा, पिक्चर क्वालिटी थोड़ा अच्छा आएगा। अब हम लोग X-ray collimator के बारे में बात करेंगे, ठीक। X-ray collimator कैसा दिखता है आप इसे पिक्चर में देख लीजिए। ये जो स्क्वायर शेप का आपको डिवाइस दिखाई दे रहा है, ठीक, यही है collimator. Collimator को अभी तक का best X-ray beam restrictor device माना जाता है। Collimator के अंदर क्या होता है ये थोड़ा सा देख लेते हैं। Collimator के अंदर दो शटर होता है, शटर वन, शटर टू, और एक मिरर होता है जो कि 45 डिग्री पर टिल्टेड रहता है, ठीक, और यहाँ पे एक बल्ब लगा रहता है। तो जो पहला शटर का काम है वो शटर एक्सरे बीम के शेप एंड साइज को कंट्रोल करने के लिए रहता है, और जो दूसरा शटर होता है वो पेनुम्ब्रा को कंट्रोल करता है, पेनुम्ब्रा को बनने नहीं देता है। और प्रत्येक शटर में दो पेयर रहता है लीड प्लेट का, ये पहला पेयर और ये दूसरा पेयर। ये दोनों पेयर जो रहता है वो इंडिपेंडेंटली मूव करता है, ये इस डायरेक्शन में इंडिपेंडेंटली मूव करेगा और ये इस डायरेक्शन में इंडिपेंडेंटली मूव करेगा, ठीक। और जब ये इंडिपेंडेंटली मूव करता है तो हम लोग को वेरियस शेप एंड साइज का एक्सरे फील्ड मिलता है, ठीक। अब ये बल्ब का क्या काम है, तो बल्ब हम लोग को विजुलाइज करने में मदद करता है कि आखिर radiation कितने एरिया पर गिरेगा, ठीक। ये देख लीजिए, ये इतना एरिया हम लोग को दिखा रहा है बल्ब कि इतने एरिया पे radiation गिरेगा, ठीक। तो ये काम कैसे करता है, जब हम लोग एक्सरे सोर्स को और बल्ब को, ये हो गया एक्सरे सोर्स और ये हो गया बल्ब, ठीक। जब हम लोग एक्सरे सोर्स को और ये बल्ब को मिरर से सेम डिस्टेंस पे रखेंगे, ठीक, तो radiation का जो फील्ड साइज होगा और ये बल्ब लाइट का जो फील्ड साइज होगा वो दोनों सेम आएगा, ठीक। लेकिन जब हम लोग बल्ब को मिरर के थोड़ा नज़दीक लेके जाते हैं, ठीक, तो क्या होगा कि जो बल्ब का जो लाइट का जो एरिया होगा वो बड़ा हो जाएगा। क्यों बड़ा हो जाएगा, आप ये देखिए, आप इसको यहाँ पे लेके गए, यहाँ पे जो था देखिए, यहाँ पे और यहाँ पे, तो ये एंगल इक्वल टू ये एंगल होगा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन से, आप इसको देख लीजिएगा। लेकिन जब आप जैसे ही इसको नज़दीक लेके जाइएगा तो ये जो एंगल होगा ये एंगल घट जाएगा, ठीक, तो ये वाला एंगल भी घट जाएगा। तो यहाँ पे जो ऐसे ऐसे आ रहा था पहले लाइट, अब वो ऐसे आएगा, यहाँ पे इतना एरिया बढ़ गया, ठीक। तो ये एक पॉइंट हमेशा दिमाग में रखिएगा कि एक्सरे टारगेट का डिस्टेंस मिरर से और बल्ब लाइट बल्ब का डिस्टेंस मिरर से दोनों का सेम रहना चाहिए, तभी एक्सरे का जो फील्ड साइज है और जो बल्ब का फील्ड साइज है वो दोनों एक दूसरे पे ओवरलैप करेगा, ठीक। अब जो हमारे पास दूसरा तरीका है कि scatter radiation के प्रोडक्शन को कैसे कम करें, तो वो है कंप्रेशन, ठीक। तो कंप्रेशन में क्या होता है कि जब हम लोग सॉफ्ट टिश्यू को कंप्रेस करते हैं तो उसका थिकनेस कम हो जाता है, और जब थिकनेस कम होगा तो वहाँ पे scatter radiation कम प्रोड्यूस होगा, ठीक। और दूसरा पॉइंट ये कि जब हम लोग सॉफ्ट टिश्यू का रेडियोग्राफी करते हैं, ठीक, तो वहाँ पे आप लो एनर्जी वाले फोटोन का यूज कीजिए, ठीक। जब आप लो एनर्जी वाले फोटोन का यूज कीजिएगा तो एक relative probability of scattering radiation decrease करता है और फोटो इलेक्ट्रिक ऑब्जॉर्प्शन का प्रोबेबिलिटी बढ़ता है, तो वहाँ पे पिक्चर क्वालिटी थोड़ा साफ आएगा, ठीक। ये है मेमोग्राफी में ये तरीका यूज होता है कंप्रेशन का, आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्रेस्ट को कंप्रेस किया गया उसके थिकनेस को कम करने के लिए।